Hello friends, welcome to AYUSHMAN CLASSES. हम लोग CSIR NET जून 2021 का सॉल्यूशन कर रहे थे, जिसका एग्जाम डेट मतलब ये एग्जाम कंडक्ट हुआ था 16 फरवरी 2022 को। ये इसका लेक्चर नंबर 5 है। इसमें अब तक मैं 4 लेक्चर्स अपलोड कर चुका हूँ। उसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उनको आप जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, एक बेल का आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियोस के अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें। वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक का बटन दबाना नहीं भूलिएगा और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स लिख के मुझे जरूर बताइएगा, ठीक है। तो ये जो आज का क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है, ये जनरल एप्टीट्यूड वाले पोर्शन से था, है ना। आपको मालूम ही है कि उसमें से 15 क्वेश्चन आपको करने थे, ठीक है। तो उसमें से ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन ये है कि in the figure given below what is the area of the shaded region, ठीक है ना। तो क्लास टेंथ लेवल का क्वेश्चन है ये। यहाँ पे जो ये शेडेड रीजन जो ग्रीन पोर्शन से दिखाया गया है, इसका एरिया पूछा जा रहा है क्या है, और यहाँ पे जो सेंटर पे एंगल बन रहा है वो कितने का है, 90 डिग्री का है, और सर्कल का रेडियस कितना है, 1 है। तो आप समझते ही होंगे जो यहाँ पे शेडेड रीजन है मतलब क्या निकालना, मुझे एरिया ऑफ सेगमेंट निकालना है, है ना। क्लास टेंथ एनसीईआरटी में पढ़ाया जाता है ये चीजें, एरिया ऑफ सेगमेंट निकालना हमको, ठीक है। तो एरिया ऑफ सेगमेंट का मैं यहाँ पे फार्मूला सबसे पहले लिख देता हूँ, ठीक है ना। Area of segment, area of segment, segment किसको बोलते हैं आपको मालूम ही होगा कि एक सर्कल अगर हम ले लें और यहाँ पे एक कॉर्ड ड्रॉ कर दें तो ये जो कॉर्ड है और ये जो आर्क है इसके बीच में जो ये एरिया बाउंडेड होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेगमेंट बोलते हैं। तो एरिया ऑफ सेगमेंट का फार्मूला हमारा होता है pi r square theta divided by 360, ठीक है ना, और minus r square sine theta by two cos theta by two, sine theta by two into cos theta by two. अब देखिए यहाँ पे हमें क्या क्या वैल्यू चाहिए। आ, यहाँ पे हमको चाहिए सबसे पहले आंसर देखिए पाई के टर्म में है तो पाई की वैल्यू रखने की जरूरत नहीं है। थीटा कितना है, 90 डिग्री। यहाँ पे देखिए थीटा आपको गिवन है, सेंटर पे जो एंगल बन रहा है थीटा वो कितना बन रहा है, 90 डिग्री, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे रख दूं और रेडियस कितना 1 है तो पाई हो गया इंटू are square का मतलब 1 हो गया, थीटा कितना हो गया 90 और डिवाइडेड बाई कितना हो गया 360, फिर से माइनस are square 1 हो गया, 1 का स्क्वायर मतलब 1 हो गया, sine of theta by two मतलब साइन ऑफ 45 और cos of theta by two, theta 90 है तो 90 बाई टू कितना हो जाएगा 45। वैल्यूज को अगर मैं रखूं तो यहाँ से 19 फोर जा हो जाएगा, मतलब यहाँ पे कितना मिलेगा पाई बाई फोर, और साइन 45 कितना होता है one by root two, cos 45 कितना होता है वन बाई रूट टू। तो कुल मिला के कितना हो गया pi by four minus one by two. और अगर इसमें से हम क्या कॉमन कर लें, यहाँ से अगर हम लोग कॉमन कर लें कितना, आ, यहाँ से हम लोग कॉमन कर सकते हैं pi one, one by four में कॉमन अगर कर लूँ तो यहाँ से कितना मिलेगा हमको पाई, ठीक है, माइनस वन बाई फोर करना कॉमन मतलब टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से डिवाइड कर दिया तो नीचे फोर कॉमन हो गया तो ऊपर कितना बचेगा टू बचेगा। तो हमारा आंसर कितना आ गया one by four pi minus two, ठीक है ना, one by four pi minus two, इसका मतलब हमारा जो बी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू इसमें देखिए क्या कहा गया है। इसमें बताया जा रहा है कि water from a completely filled cylindrical jar ठीक है, एक कंप्लीटली फिल्ड सिलेंड्रिकल जार पहले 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 मैं फिगर इसका बना लेता हूँ। ये सिलेंड्रिकल जार है, ठीक है ना, इसमें पूरा पानी भरा हुआ है। इसमें ऊपर से लेकर नीचे तक क्या भरा हुआ है, पूरा पानी भरा हुआ है, ठीक है ना। ये सिलेंड्रिकल जार मैंने बना दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें इंफॉर्मेशन और क्या है इसको हम लोग नोट कर लेते हैं, ठीक है। इसमें पानी भरा हुआ है, okay. Water from a completely filled cylindrical jar is poured, poured मतलब उड़ेला जाता है, मतलब इससे जो है दूसरे बर्तन में डाला जाता है, into smaller cylindrical jars having one by tenth of its diameter but the same height, ठीक है। मतलब एक छोटा सिलेंड्रिकल जार है, छोटा बर्तन, मतलब सिलेंडर के टाइप का वो छोटा बर्तन है, ठीक है, छोटा बर्तन मैं बना लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक सिलेंड्रिकल जार मैंने एक छोटा बर्तन सिलेंडर के टाइप का ये भी है, इसमें ये पानी जो है ऐसे छोटे छोटे जार्स में जो है उड़ेला जाता है, इस पानी को मतलब इसमें गिराया जाता है, भरा जाता है इसको, ठीक है। अच्छा, इसके बारे में इंफॉर्मेशन क्या है, having one by tenth of the its diameter, है ना, smaller cylindrical jars having one by tenth of its diameter, मतलब पुराने वाले, ये जो नए वाले का डायमीटर है पुराने वाले का कितना है, वन बाई टेंथ है, है ना। फिर से मैं क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ, water from a completely filled cylindrical jar is poured into smaller cylindrical jars having one by tenth of its diameter but the same height. अच्छा, हाइट दोनों की क्या है, सेम है, इसका मतलब फिगर को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। दोनों की जो छोटा वाला सिलेंडर भी है उसकी भी हाइट क्या रखनी है, सेम रखनी है, बस उसका रेडियस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है ना। उसका रेडियस क्या हो जाएगा, कम कर देना है उसका रेडियस, और भी पतला बन जाएगा। ये तो मैं रफ फिगर बना रहा हूँ जस्ट, ठीक है। तो दोनों के हाइट क्या बताई गई, दोनों के हाइट सेम रखी गई है, दोनों के हाइट क्या है, सेम है। मैं यहाँ पे एच लिख देता हूँ और यहाँ पे भी मैं क्या लिख देता हूँ, एच लिख देता हूँ। अब देखिए एक डायमीटर में एक रिलेशन दिया हुआ है, कह रहा है कि इसका जो सेकंड वाला छोटा वाला है उसका डायमीटर पहले वाला का वन बाई टेंथ है, ठीक है ना। तो मैं कुछ देर के लिए मान लेता हूं कि चलिए यहाँ इसका डायमीटर है, ऐसे समझाने के लिए जस्ट सपोज इसका डायमीटर है ट्वेंटी, इसका डायमीटर कितना है ट्वेंटी, तो इसका डायमीटर कितना हो जाएगा वन बाई टेन इंटू कितना हो जाएगा, one by ten into twenty, मतलब कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए ये तो डायमीटर की बातें हैं, इसका डायमीटर कितना होगा ट्वेंटी, तो इसका डायमीटर कितना हो गया टू। अब रेडियस में संबंध निकाल लें, इसका रेडियस यहाँ पे कितना होगा टेन, तो इसका रेडियस हमारा कितना हो जाएगा, रेडियस हमारा कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, रेडियस हमारा कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, ठीक है ना। इसका मतलब कि अगर डायमीटर हमारा, डायमीटर हमारा वन बाई टेंथ है, ठीक है ना, तो रेडियस भी हमारा कितना हो जाएगा वन बाई टेन हो जाएगा, ठीक है ना, रेडियस भी कितना हो जाएगा वन बाई टेन हो जाएगा। तो मैं इस बात को ऐसे लिख देता हूँ, देखिए इसको मैं रफ करता हूँ, ये तो जस्ट समझने के लिए बातें थी। यहाँ पे मैं ऐसे लिख देता हूँ कि अगर इसका रेडियस मैं ले लूँ कितना, इस पहले वाले का रेडियस अगर हम लोग ले लें ये फर्स्ट वाले का रेडियस में कितना ले लो आर, इसका मतलब इसका रेडियस कितना हो जाएगा आर बाई टेन हो जाएगा, ठीक है ना। I hope ये बात समझ गए होंगे आप, ठीक है ना, क्योंकि दोनों के डायमीटर में कहा जा कहा जा रहा है ना कि जो सेकंड का डायमीटर है, सेकंड का डायमीटर, ठीक है ना, सेकंड का डायमीटर पहले वाले के डायमीटर का वन बाई टेन है, पहले वाले के डायमीटर का वन बाई टेन है, ठीक है ना। इसका मतलब जो डायमीटर को अगर रेडियस के टर्म में अगर हम लोग बात करें, ठीक है ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, डी वन को हम लिख देते हैं कितना, टू आर वन बाई कितना हो जाएगा टेन, ठीक है ना। तो यहाँ से कितना हो जाएगा आर बाई फाइव, और डी टू, डी टू को हम लोग रेडियस में अगर बदलें, डी टू को हम लोग क्या लिखेंगे two R two is equal to क्या लिखेंगे one by five R one, तो यहाँ से R two is equal to कितना हो जाएगा one by ten R one हो जाएगा, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है ना। मतलब जो हम are to लिखेंगे वो पहले वाले का कितना होगा वन बाई टेन होगा। ये बात I hope आपको समझ में आ गई होगी। बस अब क्वेश्चन में कुछ भी नहीं करना है। आपसे आपसे पूछा जा रहा how many smaller jars can be completely filled, इसका मतलब इसका वॉल्यूम निकाल लें, इसका वॉल्यूम निकाल लें, बड़े वाले का वॉल्यूम अगर हम लोग निकाल लें तो सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो बड़े वाले का क्या हो जाएगा लार्जर वाले का, मैं लार्जर वाले का वॉल्यूम लिख रहा हूँ, सपोज भी से लिख देता हूँ, पाई आर स्क्वायर कितना हो जाएगा एच हो जाएगा। छोटे वाले का अगर वॉल्यूम निकाल लें हम लोग तो कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर बाई कितना हो जाएगा हंड्रेड और कितना हो जाएगा एच हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पे सौ लीटर पानी है और यहाँ पे मान लीजिए कि दस लीटर पानी है, तो ऐसे कितने जार्स फिल किए जा सकते हैं टेन। कैसे आएगा, बड़े वाले के वॉल्यूम में छोटे वाले वॉल्यूम को डिवाइड कर दें, ठीक है। तो नंबर ऑफ जार्स अगर हमें निकालना है, नंबर ऑफ जार्स निकालना है तो बड़े वाले के वॉल्यूम में छोटे वाले वॉल्यूम को डिवाइड कर दें, तो कितना हो जाएगा pi R square H upon pi R square H by hundred, hundred ऊपर चला जाएगा, ठीक है ना। तो पाई आर स्क्वायर एच कट गया, तो ऐसे छोटे छोटे कितने सिलेंड्रिकल जार्स फिल किए जा सकते हैं, हंड्रेड फिल किए जा सकते हैं। उसका मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर को मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ। होप सो आपको चीज़ें पसंद आई होंगी। अगर पसंद आई होंगी तो एक लाइक का बटन दबाना नहीं भूलेगा। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट लेक्चर में नए सोल्यूशंस के साथ। Thank you very much.